गुड इवनिंग गाइस इस वीडियो में हम Nifty को एनालाइज करने वाले हैं कल के लिए कि कल कौन कौन से मेजर और SUPPORT LEVEL हो सकते हैं Nifty के लिए या होंगे। और इसी वीडियो में हम Nifty की आज की मूवमेंट को भी कवर करने वाले हैं। और जैसे कि आपको पता ही था कि आज एक्सपायरी, वीकली एक्सपायरी थी और Nifty ने कैसी मूवमेंट की है उसके बारे में जानेंगे और हमारी जो स्ट्रेटेजी थी उसके अकॉर्डिंग Nifty ने कैसी मूवमेंट की, या हमने जो प्रीवियस वीडियो, जो कल की वीडियो बनाई थी उसमें हमने जो मेंशन किए थे सपोर्ट एंड RESISTANCE LEVEL और हमारी जो ओन स्ट्रेटेजी है उसके अकॉर्डिंग Nifty ने कैसी मूवमेंट की है। तो ज़्यादा टाइम ना लेते हुए चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं ये Nifty इंडेक्स का चार्ट ओपन है हमारे स्क्रीन पे पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे। तो Nifty ने जो स्टार्टिंग पॉइंट यानी ओपनिंग प्राइस दिया था वो 50 पॉइंट प्लस के अराउंड था, जो कि 16,320 के आसपास ओपनिंग की। और Nifty का जो डे लो था, जो मॉर्निंग में अराउंड 9:30 के आसपास जो लगा था, वो था 16,286 का, जो कि प्रीवियस डे का डे लो था, सॉरी क्लोजिंग डे क्लोजिंग थी। तो बात करते हैं फिर Nifty ने जो ऑल टाइम हाई लगाया वो था 16,375 का। आज Nifty ने ऑल टाइम हाई डेफिनेटली लगाया ही है और Nifty ने जो क्लोजिंग दी है वो दी थी 16,360 की, जो कि प्रीवियस हम बोल सकते हैं कि जो अभी लास्ट वीक जो गया है उसमें Nifty ने जो हाई लगाए थे उसी पे Nifty ने अपनी आज की क्लोजिंग की है। तो बात करते हैं कि जो हमने प्रीवियस वीडियो, जो हमारी कल की वीडियो थी Nifty को लेके, हमने उस पर कौन से major support and RESISTANCE LEVEL draw करे हुए थे। तो चलिए आपको उस चार्ट पे ले चलते हैं। आप देख सकते हैं Nifty इंडेक्स का ही चार्ट ओपन है 15 मिनट टाइम फ्रेम पे। तो मैं इन लाइंस को थोड़ा ड्रॉ वैसा कर देता हूँ ताकि पूरा उस पर कवर रहे। जैसे कि आप देख सकते हैं 15 मिनट टाइम फ्रेम पे चार्ट ओपन है हमारा स्क्रीन पे। तो इस लेवल से Nifty ने आज मूवमेंट की। आप देख सकते हैं कि जो ये हमारा मार्केट प्राइस है, हमने कल मेंशन किया था ये मार्केट प्राइस है, CMP जिसको बोलते हैं करंट मार्केट प्राइस। पहला रेजिस्टेंस जो ऑल टाइम हाई वाला हमने मेंशन किया ही वो तो जो मेजर रेजिस्टेंस मिल ही रहा था Nifty को वो था 16,330 का, क्योंकि Nifty बैक टू बैक इधर ही से रिबाउंड होके, सॉरी रिटेस्ट करके नीचे आ रहा था। और हमारे जो जो मेजर SUPPORT LEVEL थे, एक ये था सिक्सटीन थाउज़ेंड वन हंड्रेड और टू हंड्रेड का, और सेकंड था सिक्सटीन थाउज़ेंड वन सिक्सटी का। आप देख सकते हैं हमारी स्ट्रेटेजी के अकॉर्डिंग ये ब्लैक कर्व को इसने रिस्पेक्ट किया और यहीं से इसने रिट्रीव किया। ठीक है, तो अब सिंपल सी बात करते हैं जो हमने कल रिवील किया था कि आप अपनी बाइंग की पोजीशन कहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। हमने कहा था कि अगर Nifty फ्लैट ओपन होता है, जो करंट मार्केट प्राइस है या जो previous day price closing price था, वहाँ पे Nifty क्लोज होता है, वो सॉरी ओपन होता है, तो हम यहाँ पे अपनी बाइंग की पोजीशन इस लेवल पे क्रिएट कर सकते हैं। और जो हमारा एसएल होगा करंट सेम वो लास्ट क्लोजिंग डे, हमारा जो एसएल होगा वो होगा कि जो प्रीवियस डे का क्लोजिंग प्राइस था उसको ब्रेक करते ही Nifty से हमें एग्जिट ले लेना है एक्सपायरी के डे। बट हमारा ये था कि अगर Nifty ने इसके ऊपर सस्टेन किया तो हम बाइंग करेंगे डेफिनेटली, और हमारा जो पहला टारगेट होना चाहिए था वो होना चाहिए था sixteen thousand three hundred thirty का। बट हाँ, I agree कि इसने ना यहाँ पे रिस्पेक्ट किया, वहीं पे कंसोलिडेशन, और हमने यहाँ पे कहा था कि प्रॉफिट बुकिंग कर लो, Nifty में हमें कल पैनिक सेलिंग देखने को मिल सकती है। लेकिन बायर इतने ज़्यादा इस लेवल पे एक्यूमुलेट हुए और Nifty ने इस लेवल को ब्रेक करा, वहाँ पे सस्टेन करा, और आज हमें एक नया हाई देखने को डेफिनेटली मिला Nifty में। तो ये थी Nifty की आज की मूवमेंट और हमारी स्ट्रेटेजी के अकॉर्डिंग Nifty ने कैसे मूवमेंट की। ये जो लेवल है हम लोग अपने Telegram channel पे मेंशन करते ही हैं, और साथ ही इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन, मतलब सारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मेंशन किए जाते हैं। तो बात करते हैं गाइस, Nifty कल कैसे मूवमेंट करेगा या कर सकता है। और कल एंड ऑफ वीक है, फ्राइडे, और कल में भी प्रॉफिट बुकिंग देखने को Nifty में मिल सकती है। और Nifty अभी इतनी जल्दी और हाई नहीं लगाएगा। हमारी जो स्ट्रेटेजी थी जो हमने रिवील करा ही हुआ था, वन आवर टाइम फ्रेम पे देखें तो जो आप देख रहे हैं ये ब्लैक और ब्लू कर्व जो है वो बहुत ज़्यादा वाइल्ड हो गए हैं। इन दोनों को नैरो आना है। हम अपनी सारी वीडियो में डिस्क्लो वो रिवील करते ही हैं कि इन दोनों को पहले वो नैरो होना है। अभी मैं आपको प्रीवियस चार्ट पे भी दिखाऊंगा कि हमने जो पहले की वीडियो बनाई थी उनमें कैसा था। तो ये जो डे लो डे हाई आज लगा है ऑल टाइम हाई, तो वहाँ पे Nifty अगर सस्टेन नहीं करता है तो हमें दोबारा डेफिनेटली इस लेवल का वेट करना है, सिक्सटीन थाउजेंड टू हंड्रेड या sixteen, sixteen thousand one sixty के लेवल दोबारा देखने को मिल सकते हैं आने वाले दिनों में। और Nifty इसी रेंज में ही कंसोलिडेशन करेगा, डेफिनेटली करेगा। और बात करते हैं जैसे कि हमने जो रिवील किया था प्रीवियस उसमें Nifty ने, आप देख सकते हैं इसी लेवल पे कंसोलिडेशन की थी। लेट मी शो यू, ये देखिए, यहाँ पे चार जो कर्व है वो बहुत ज़्यादा वाइल्ड हो गया, बट Nifty यहीं पे रिटेस्ट अगेन, और जो हमारा जो कर्व था उसने नैरो किया अपने आप को, ठीक है। फिर बहुत ज़्यादा नैरो होते ही Nifty में हमें अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिली। तो डेफिनेटली यहाँ पे भी यही पैटर्न फॉलो होगा। इसको पैटर्न को पोल एंड फ्लैग पैटर्न कह सकते हैं। तो Nifty इस लेवल पे कंसोलिडेट करेगा और देन इस लेवल को ब्रेक करके ऊपर जाएगा। मे बी शायद end of the year like दिसंबर में हमें Nifty सेवनटीन थाउजेंड भी टच करता हुआ देख सकते हैं। आई होप देखें। जितने भी support and major resistance level हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दिए जाएंगे, आप वहाँ पे चेक कर सकते हैं। और प्रीवियस वीडियो का लिंक भी हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे, आप वहाँ पे भी चेक कर सकते हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। Thanks to all of you watching this video. आप हमें ट्विटर हैंडल, टेलीग्राम और INSTAGRAM पे फॉलो कर सकते हैं फॉर मोर अपडेट्स।